नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा नुटलाइट डेली, M.B. का मल्टी विटामिन और जो की एक आयरोधिक मल्टी विटामिन M.B. टेबलेट दोस्तों ये भी नैच्वरल इंग्रिडेंट से बताता है और ये भी नैच्वरल इंग्रिडेंट से ही बना हुआ है अब इसमें डिफ्रेंस और इसमें कॉंपेरिजन करके बताऊँगा दोस्तों ये एक टेबलेट रोज का निउकर होती है ये भी रोज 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 ये काव्या का है अब दोस्तों इसके विटामिन की बात कर लें तो इसमें ये लिखा हुआ है एनर्जी है, फ्रोटीन है, फैट है विटामिन, C, D, E, A और ऐसे करके बहुत सारी विटामिन से और इसने नैच्रूल इंग्रिडेंट से बताया है आमला, गिलो, अर्जुन, चाल, अश्वगंदा, सतावरी, सतीवेला, ब्रहंभी, अर्वेड़ा दोस्तों, यह अरुवेडिक है, उसमें यह डाला हुआ है, और इसमें यह नैच्रूल बताया हुआ है, लेकिन इसमें डर्एक्ट विटामिन का नाम दिया, अब इसकी प्राइस की बात कर लें तो दोस्तों, इसके अंदर जो है, दोस्तों नाडवी के आता है, और जो इससे तोड़ा side effect का खत्रा लगा है, तोड़ा liver में और इसमें आपको बहुत ही अच्छा benefit है, कोई side effect नहीं और अच्छा लगा है, लेकिन दोस्तों, यह natural ingredient है, बिल्कुल natural है, side effect इसके होने के chances बहुत कम है, वो तो क्या है, तोड़ा overdose हो जाता है, तो तोड़ा हो सकता है, बाकी तो आप इतने नहीं है, और इसके अंदर में मैंने यूज़ करा है, मुझे बहुत अच्छा बालो में, आँखों में, hair में, face glow में, सब में बहुत जादा benefit मिला है, इसका जल्दी result आता है, इसका तोड़ा delay आता है, क्योंकि आयरुदिक है, बाकी इसमें vitamins natural है, आ और दोस्तों मैं दिखा देता हूँ, आपको ये किस फरकार से होती है, ये इस फरकार से टेबलेट आती है, इस फरकार से आती है, आपकी इसकी टेबलेट्स, जो एक आपको खाना कहने के बाद, डेली रहनी पड़ती है, सो टेबलेट है, लगो बहुत समय चल जाएगी, औ और दिखा देता हूं मैं किस फरकार से टैबलेट आती है यह तो आप उसको भी विजेटकर देखिये बहुत अच्छा इसकी लिए बताया है और मैंने कुछ यूस करें है दोनों यी टैबलेट बहुत अच्छा फाइदा हूए और इसका मुझे अच्छा और भी अच्छा लगा और इसका भी मुझे अच्छा फाइदा है नैच्छल इंग्रेडियंट है दोस्तो वीडियोस को आप शेर करिए जो लोगों तक इंफोर्मेशन विले चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए बैल आइकन भी दबाईए और दोस्तो चैनल को वीजिट जरू करिए आज के लिए इतना ही धन्यवा दोस्तों